Hello everyone and welcome to BHU Pathshala. I am Aditya here. So आपको वीडियो का जो मोटिव है वो आपको स्क्रीन देखकर ही पता चल गया होगा कि वीडियो का मोटिव क्या है। Clarification on incorrect news in media regarding UGC guidelines and examinations. और ये जो, अ, नोटिस आई हुई है वो प्रोफेसर रजनीश जैन जो कि ugc के एट प्रेजेंट जो है वो सेक्रेटरी हैं उनके थ्रू आई हुई है। Without any further discussion, without any delay सीधे नोटिस को पढ़ते हैं कि नोटिस में है क्या। It has come to our notice that an incorrect news regarding UGC guidelines on examinations has been published in some print and digital media. ये पूरा एक तरीके से जो एक, अ, न्यूज़ फैल रही थी, एक र्यूमर कह सकते हैं, अभी के लिए वो र्यूमर ही है, एक इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन ही है, वो प्रिंट एंड डिजिटल मीडिया में वो चीज़ें चल रही थी। UGC had issued guidelines on examinations and academic calendar from time to time during last year. Further, UGC wide letter dated 6th of May 2021 had re-, has requested the universities to keep offline examinations in abeyance during the month of May 2021. यहाँ पे आपको ये टर्म एबेंस देखना है और ये बात करी जा रही है ऑफलाइन एग्जामिनेशंस के बारे में। कहने का मतलब ये है कि ugc ने रिक्वेस्ट किया है यूनिवर्सिटी से कि जो ऑफलाइन एग्जाम है उसको मंथ मई के लिए उसको सस्पेंड कर दिया जाए, यानी कि मंथ महीने, जो, अ, अ, मई का महीना है उसमें कोई भी ऑफलाइन एग्जामिनेशंस नहीं हो। ये ugc का कहना था, जो उसका सिक्स्थ ऑफ मई को जो नोटिस आई थी उसके थ्रू, अ, ugc ने ये यूनिवर्सिटी से रिक्वेस्ट करा है। उसके आगे देखते हैं। In view of the news circulating in print and digital media, it is clarified that UGC had, has not yet issued any guidelines on examinations recently and the news is incorrect. सीधे सीधे ugc इसको क्लियर कर रही है, आसान शब्दों में समझे कि अभी हाल फिलहाल में ugc ने कोई भी एग्जामिनेशंस पे गाइडलाइन नहीं जारी की हुई है और जो भी न्यूज़ इसके रिगार्डिंग आ रही है कि इनको प्रमोट कर दिया जाएगा या इन छात्रों को प्रमोट नहीं किया जाएगा, क्या होगा क्या नहीं होगा, वो सारे जो न्यूज़ हैं वो अभी के लिए एट प्रेजेंट वो इनकरेक्ट हैं। अभी ऐसा कोई भी एग्जाम के रिगार्डिंग कोई भी गाइडलाइन नहीं आई हुई है। और जो सिक्स्थ ऑफ मई को जो, अ, ugc ने नोटिफिकेशन कह सकते हैं या नोटिस कह सकते हैं जारी किया था, उसको भी हम देखते हैं कि आखिर उसमें क्या लिखा हुआ है। सो, ये जो नोटिस है इसके आप सब्जेक्ट में ही देख के बिल्कुल क्लियर कट समझ सकते हैं। To keep offline examinations in abeyance during May 2021। Offline examination के बारे में ही बात की गई है कि ये जो ऑफलाइन एग्जामिनेशन हैं उसको सस्पेंड करके रखा जाए, मई महीने की बात की गई है। इसके आगे इसमें कुछ भी नहीं कहा गया है। इसको भी विदाउट एनी फर्दर डिस्कशन पढ़ते हैं इसको। रिस्पेक्टेड मैडम डियर सर जो भी है उसको लीव it out. हाँ, यहाँ से हमारा चीज़ शुरू होता है जो मेन कंटेंट है। As we all as we are all aware that second wave of COVID-19 is being faced in several part of the country. During such times, ensuring safety and health of everyone is most important. Institutions across the country have already been taking best possible measures in this direction. Keeping in view The current scenario of COVID-19, it is requested that higher education institutions may keep the offline examinations in abeyance during May 2021 to avoid physical gathering at the campuses and also to provide much needed relief to the students, faculty, staff who are presently occupied in fighting COVID-19 in one way or other way. कहने का मतलब ये है कि ये जो मंथ है मई का, यानी मई महीने में कोई भी ऑफलाइन एग्जामिनेशंस ना हो, ugc ने ये हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन से रिक्वेस्ट करा हुआ है। किस लिए रिक्वेस्ट करा हुआ है कि कोई भी, ताकि फिजिकल गैदरिंग ना हो कैंपसेस में, और जो भी स्टूडेंट्स हैं, फैकल्टी है, स्टाफ हैं, जो भी लोग जुड़े हुए हैं उच्च संस्थानों से, वो जो ऑलरेडी कोरोना जो महामारी है उसमें कहीं ना कहीं किसी न किसी तरीके से उसमें जो जंग चल रही है उसमें कहीं ना कहीं तरीके से उसमें शामिल हैं, तो उन्हें भी कहीं ना कहीं एक राहत मिले, एक पॉजिटिविटी मिले कि आखिर वो भी कुछ न कुछ मोरली जो है और इमोशनली कहीं ना कहीं हर एक तरीके से उन्हें सपोर्ट करा जा रहा है ugc के थ्रू। अब देखिए ugc उन्हें सपोर्ट करना चाह रही है और दूसरी चीज़ ये आती है, उसके आगे बात करते हैं। However for conduct of online examinations, अब यहाँ बात आती है, इसको आप पढ़िएगा ध्यान से। Online examinations higher education institutions may decide suitably after assessing local conditions and assuring that they are prepared in all respects following advisories, guidelines, directions issued by the central, uh, state government, दोनों गवर्नमेंट की बात की जा रही है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन और UGC from time to time to prevent spread of COVID-19 and for the safety and health of all stakeholders. कहने की बात यह है कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग अभी तक कोई भी क्लियर कट कुछ नहीं कहा गया है कि ये पूरी की पूरी जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस हैं, यानी उच्च शिक्षा संस्थान हैं, उनके ऊपर छोड़ दिया गया है कि वो डिसाइड करें अपने यहाँ के लोकल कंडीशंस क्या हैं, उनकी तैयारियां कैसी हैं, जो भी एडवाइजरीज, गाइडलाइंस, डायरेक्शंस जारी किए गए हैं राज्य सरकार या केंद्र सरकार के द्वारा या शिक्षा मंत्रालय के द्वारा या फिर ugc के द्वारा समय-समय पर, अ, कोविड नाइन्टीन को रोकने के लिए, उन सभी को ध्यान में रखते हुए, अपने विचार में रखते हुए और उन सभी के बारे में, अ, विचार करते हुए ये उन्हें डिसाइड करना है कि वो ऑनलाइन एग्जामिनेशन कराएंगे या नहीं कराएंगे या फिर क्या ऑप्शन उनके पास होगा। अभी तक कुछ क्लियर कट नहीं कहा गया है कि किसको प्रमोट किया जाएगा या प्रमोट किया भी जाएगा या नहीं किया जाएगा। ये मेरे कहने का सेंस ये है कि ये सारी चीज़ें जो है जो यूनिवर्सिटीज़ पे कह सकते हैं या फिर जो भी हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है उन पे छोड़ दिया गया है। तो अभी जो भी इस प्रकार की न्यूज़ आ रही है उसे हम ऑथेंटिक और करेक्ट नहीं मान सकते हैं। The situation may be relooked by the higher education institutions during next month for taking appropriate decision in this regard. यहाँ भी कोई चीज़ फोर्सफुली नहीं की गई है। यहाँ पे टर्म आप देख सकते हैं कि मे बी यूज़ करा हुआ है कि जो सिचुएशन है उसका रिव्यू जो है वो नेक्स्ट महीने में किया जा सकता है और उस समय जो है एक उचित उपाय या कह सकते हैं कि एक उचित निर्णय लिया जा सकता है कि क्या सही है, क्या गलत नहीं, अ, क्या गलत है। सो, कहने का पूरा सेंस मेरा ये है कि आप पूरी नोटिस में दोनों नोटिस को आप ने देखा है पूरे अच्छे तरीके से और आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि क्या है क्या नहीं है। तो मैं एक बार फिर से जो आज नोटिफिकेशन आई हुई है उसको मैं आपको एक बार फिर से दिखाता हूँ।
सो, यही था पूरा क्लैरिफिकेशन कि जो भी इनकरेक्ट न्यूज़ जो है मीडिया में चल रही है वो ugc ने आके इसको बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि अभी के लिए उसने कोई भी रिसेंट टाइम में कोई भी एग्ज़ाम के लिए गाइडलाइन नहीं जारी किया है। अभी जो दोनों नोटिस को आपने देखा वो प्रोफेसर रजनीश जैन जो कि वर्तमान में ugc के सेक्रेटरी हैं उनके थ्रू जारी किया गया है। तो ये बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज़ है, आप बिल्कुल किसी भी संदेह में ना रहें, किसी भी रूमर्स के आप कंट्रोल में ना आए, इन्फ्लुएंस में ना आए। तो मैं यही कहूँगा, आई रिक्वेस्ट यू ऑल, अगर आप ऑथेंटिक अपडेट्स पाना चाहते हैं तो then you all can subscribe this channel. और इसी के साथ साथ to join our premium courses you all can contact on a number that is 9519383272। That was all about this clarification video. I hope आप सबको चीज़ें समझ में आई होंगी। Till then stay safe and stay happy, all the best and stay safe and stay happy. I am repeating this again and again. That's all, thanks to all.